रोहन दुआ जी, जब उत्तराखंड की बात करेंगे तो यूसीसी का भी जिक्र होगा, क्योंकि यूसीसी पर कदम उठाने वाला राज्य उत्तराखंड है। क्या यूसीसी एक मुद्दा ऐसा है जो पांच सीटों में रिफ्लेक्ट हो रहा है और बीजेपी को फायदा पहुंचा रहा है?
नहीं, मुझे लगता है प्राची, जब उत्तराखंड के विधानसभा चुनाव हो रहे थे तो यूसीसी करीब 48 घंटे बहत्तर घंटे पहले धामी साहब ने अनाउंस किया और उसका जो इफेक्ट था वो नज़र आ गया था चुनाव में। लेकिन अगर मैं हर्षवर्धन साहब की बात करूं कि उन्होंने जिस तरीके से केदारनाथ का जिक्र किया, वही जिक्र मैं भी करने वाला था। मैं वेट कर रहा था कि कहीं वो जिक्र भूल ना जाएं। प्रधानमंत्री महादेव के बड़े भक्त हैं और अगर आप देखिए, भले ही उज्जैन नगरी हो, काशी विश्वनाथ हो या केदारनाथ हो, बड़े ही दिलचस्प तरीके से भाजपा ने ये सारी चीज़ें सामने आके रखी चुनाव से पहले और चुनाव के बाद में भी। ऐसा नहीं है कि दो हज़ार सतारह के चुनाव में उन्होंने इसका महत्व हमें बताया हो, लेकिन 2019 के भी चुनाव में जब आठवें चरण का चुनाव था तब प्रधानमंत्री खुद जाके केदारनाथ में तपस्या करने चले गए थे। तो जो एक आ, उनका कनेक्ट है उत्तराखंड के लोगों से, वो महादेव की तपस्या को लेके ही है और उसका इफेक्ट जो है वो बाकी आसपास नेबरिंग स्टेट्स में नजर आता है, भले ही काशी विश्वनाथ में हो, कॉरिडोर जो बनवाया इतना बड़ा, या उज्जैन में हो। तो मुझे लगता है कि जो पांचों सीटों का जो आपका ये रुझान दिखा रहा है वो यही इसीलिए होगा क्योंकि उत्तराखंड के जो लोग हैं वो अभी भी यही समझते हैं कि जितना चाहे आप देखिए 2013 में अर्थक्वेक आया इतना बड़ा, उसके बाद भी गुजरात के मुख्यमंत्री होते हुए भी वो बाकी लोगों को पहुंच निकालने के लिए उत्तराखंड में से खुद वहां से गाड़ियां लेके गए थे। तो जितना उनका प्यार रहा है उत्तराखंड की, कई बार उन्होंने बोला कि ये देवभूमि से मेरा एक बड़ा रिश्ता है पुराना, क्योंकि वहाँ पे वो रहे जब प्रचार करते थे तो संघ की तरफ से, और हिमाचल में भी रहे, तो उनका एक जो लगाव है वो उत्तराखंड से और महादेव की इन इन, इन जितनी भी जो श्राइन्स हैं उनसे नज़र आता है। तो मुझे लगता है कि वहाँ पे तो कोई मुकाबला नहीं होना चाहिए। और जिस तरीके से इस बारी कांग्रेस को वहाँ पे हारना पड़ा और दूसरी बारी भाजपा वहाँ पे सरकार बनाई उत्तर प्रदेश की तरह, तो कोई मुकाबला मुझे नज़र नहीं आता। और पाँच ज़ीरो से ही, अगर दस भी होती तो दस ज़ीरो भी होता।
ठीक है विजय जी, क्या रीजन है कांग्रेस के लिहाज से अगर आप समझाएं कि इतना मजबूत संगठन होने के बावजूद आप जीरो सीटें लेकर आ रहे हैं। दो चुनाव बीत गए लोकसभा के, तीसरी बार उम्मीद की जा रही है कि आ, की जा रही थी कि शायद कांग्रेस उभर कर आए, लेकिन उसके बाद कोई भी बदलाव नहीं हो रहा है कांग्रेस की परफॉर्मेंस में।
देखिए, दो चीज़ें हैं। कांग्रेस के रेफरेंस में कहें तो भारतीय जनता पार्टी ने 2014 से पहले एक नारा दिया था, कांग्रेस मुक्त भारत। उत्तर प्रदेश के बाद उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी ने उत्तराखंड को कांग्रेस मुक्त उत्तराखंड बना दिया करीब करीब। ये अलग बात है कि वो कांग्रेस मुक्त उत्तराखंड बनाते बनाते कांग्रेस युक्त बीजेपी बन गई वहाँ पर।
पिछली बार जब सरकार बनी तो पता नहीं था कि बीजेपी की सरकार है कि कांग्रेस की सरकार है, क्योंकि ज़्यादातर मंत्री वहाँ पर कांग्रेस के थे उसमें, और इसलिए वहाँ पर आज कांग्रेस की लीडरशिप ही खत्म हो गई है, संगठन ही एक तरह से वहाँ पर ख़त्म कर दिया है। दूसरा, जो प्रधानमंत्री की डेवलपमेंट को लेकर, रिलीजियस टूरिज्म को लेकर, वहाँ पर केदारनाथ को लेकर, बद्रीनाथ को लेकर, हेमकुंड साहिब को लेकर जो डेवलपमेंट किया गया है, और ख़ासतौर से उसमें नितिन गडकरी जी का जो डिपार्टमेंट है उसने जो ऑल वेदर सड़कें बनाई है उसका भी एक बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ। आज लाखों की तादाद में लोग वहाँ पर पहुँच रहे हैं टूरिज्म के लिए। पहले वहाँ पर पहुँचना ही बहुत मुश्किल होता था, एक ज़माने तक हम लोग जाते थे तो बहुत लंबा समय लगता था और बहुत मुश्किल होता था, तो वो पूरा ओवरऑल डेवलपमेंट वहाँ पर किया है और पार्टी ने नई लीडरशिप जो है वहाँ पर खड़ी की है। पुष्कर सिंह धामी नए नेताओं में से हैं भारतीय जनता पार्टी के, जिसमें काम किया है। दूसरी तरफ कांग्रेस में हरीश रावत के अलावा आज कोई बड़ा नाम वहाँ पर दिखाई नहीं देता और उनके साथ संगठन और केंद्रीय नेतृत्व कोई बहुत मजबूत तरीके से खड़ा नहीं है, तो कांग्रेस को वहाँ पर भी ओवरऑलिंग की ज़रूरत है कि किस तरह से नई लीडरशिप को वहाँ तैयार किया जाए बना। लेकिन उत्तराखंड में कांग्रेस का वोटर है, ऐसा नहीं है कि कांग्रेस का वोटर वहाँ पर नहीं है। गुजरात जैसी स्थिति उत्तराखंड में नहीं है। जैसा हर्षवर्धन जी ने भी कहा था कि जब बनी थी वाजपेयी जी के वक्त में सरकार, तब से लगातार कभी-कभी कांग्रेस का मुख्यमंत्री रहा, कभी भारतीय जनता पार्टी का रहा, लेकिन वो कांग्रेस अपने आप को ख़त्म करती रही और वहाँ की लीडरशिप ख़त्म हो गई। विजय बहुगुणा का नाम जैसे लिया, हरीश रावत साहब का नाम लिया, तो उनको हटाकर, और भारतीय जनता पार्टी में भी बहुत झगड़े रहे वहाँ पर। इतनी छोटी स्टेट में इतनी लीडरशिप के झगड़े तो कभी नहीं रहे होंगे। वहाँ पर इतने एक दर्जन से ज़्यादा लीडर हैं भारतीय जनता पार्टी के और सबके सब मुख्यमंत्री हैं, लेकिन उसके बाद भी भारतीय जनता पार्टी ने संगठन को बनाए रखा और नेताओं को एक के बाद एक चेंज करके भी एक सरकार में एक विधानसभा में तीन तीन मुख्यमंत्री बना दिए।
नहीं ये ये आपने अच्छा कहा कि उतनी छोटी जगह पे इतने मुख्यमंत्री शायद किसी राज्य में नहीं हो।
किसी राज्य में एक विधानसभा में तीन बार मुख्यमंत्री बदलना पड़ा है भारतीय जनता पार्टी को।
हम्म
तो ऐसा नहीं है कि वहां पर बीजेपी के लिए भी बहुत आसान काम है।
बिल्कुल, लेकिन जब ग्राउंड पर जाते हैं तो एक चेहरा उत्तराखंड में काम करता है, वो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा, और वो नतीजों में वो जिस तरीके के रुझान आ रहे हैं उसमें रिफ्लेक्ट कर रहा है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।